Hello Friends, Welcome to our Channel Letters Government Job अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है तो आप हमारे चैनल को सबस्क्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूले ताके हमारी लेटस वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिल सके आज हम बात करेंगे Bangalore Metro Rail Corporation में जो vacancies निकली है ITI, Diploma and Engineering Graduates के लिए उसके बारे में अगर आप इसके लिए आप apply करना चाहते हैं आप इनकी official website पर जाके apply कर सकते हैं ये इनकी official website है इसका link आपको नीचे description box में भी मिल जाएगा तो आप सीधा वहाँ से जाके apply कर सकते हैं apply करने की जो last date आप देख सकते हैं दो February से पहले जो है आप online apply कर सकते हैं इनकी official website पर जाकर जो vacancy आप यहाँ पर देख सकते हैं maintenance में vacancy निकली है अगर आपने relevant trade में ITI करी है तो आप जो है इसके लिए apply कर सकते हैं यह इन्होंने essential qualification दे रखिया है तो आप जो है एक बार देख सकते हैं age criteria जो है आपका यहाँ पर देख सकते हैं maximum 35 years से कम आपकी जो है age होनी चाहिए और जो total number of vacancies है वो यहाँ पर mentioned है आप जो है category wise division यहाँ से देख सकते हैं next जो vacancy है वो है junior engineer की vacancy है इसमें आपका 3 years का diploma होना चाहिए fields जो है यहाँ पर mentioned है तो age criteria आप यहाँ पर देख सकते हैं दोनों में जो same ही है civil के लिए भी यहाँ पर vacancies है 35 years से कम आपकी age होनी चाहिए आप जो है उसके लिए apply कर सकते हैं और जो vacancies है वो आप यहाँ पर category wise यहाँ पर देख सकते हैं category wise division आप यहाँ से देख सकते है next vacancy है वो है section engineer की vacancy है इसमें आपने degree करी होनी चाहिए relevant trades में trades आप यहाँ पर देख सकते हैं civil में भी vacancy है तो आप जो है age यहाँ पर criteria सेम ही है maximum 25 years है और जो divisions है post का वो आप यहाँ से देख सकते हैं apply करने के लिए आप इनके official website पर visit कर सकते हैं इनके official website का link जो आपको नीचे description box में ही मिल जाएगा तो आप सीधा वाँ से जाके apply कर सकते हैं तो friends इस वीडियो का अपने friends के साथ share करें और अगर आपका कोई सवाल है तो नीचे comment box में जरूर पूछें thank you friends